नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों आज है 15 अगस्त और सभी को Bihari Media की ओर से स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी यह गुलसिता हमारा। दोस्तों आज पूरे देश में पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाया जा रहा है, तो आप इस पावन अवसर पर कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखे। तो चलिए बिहार के टॉप पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। आज की सबसे बड़ी खबर, जश्न आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ आज दिल्ली के लाल किले से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फहराएंगे तिरंगा। जी हां, आज 15 अगस्त यानी जश्न आज़ादी का दिन है, इसीलिए आज यह दिन हर एक भारतवासियों के लिए खास मायने रखता है। देश आज अपना पचहत्तरवां वर्षगांठ मनाने जा रहा है, इसे लेकर पूरे देश में तैयारियां पूरी कर ली गई है। हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी आज आठवीं बार लाल किले से तिरंगा फहराएंगे। आपको बता दें कि सुबह सात बजकर पाँच मिनट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की समाधि राजघाट पर फूल चढ़ाएंगे। उसके बाद सात बजकर दस मिनट में प्रधानमंत्री राजघाट से लाल किले के लिए रवाना होंगे। सात बजकर बीस मिनट में लाल किले पर गार्ड ऑफ ऑनर होगा। साढ़े सात बजे प्रधानमंत्री लाल किले की प्राचीर पर देश का तिरंगा झंडा फहराएंगे। राष्ट्रगान के बाद प्रधानमंत्री का भाषण होगा। अगली बड़ी खबर, गांधी मैदान में सुबह नौ बजे से झंडा फहराएंगे सीएम नीतीश, इन विभागों की आठ झांकियां दिखेगी। जी हां, राजधानी पटना के गांधी मैदान में स्वतंत्रता दिवस पर मुख्य कार्यक्रम होगा। सुबह नौ बजे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार झंडोत्तोलन करेंगे। गांधी मैदान में सिर्फ चार गेट ही खुले रहेंगे। गेट नंबर एक से मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री की गाड़ी जाएगी। वहीं गेट नंबर दस से गांधी मैदान में झंडोत्तोलन कार्यक्रम में आमंत्रित अतिथियों के वाहन प्रवेश करेंगे। इनमें मंत्री, विधायक, सांसद, अधिकारी एवं अन्य अतिथि शामिल है। गेट नंबर नौ से पत्रकारों का प्रवेश होगा। इसी गेट से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की ओबी वैन भी प्रवेश करेगी। इस गेट से केवल पत्रकारों का प्रवेश होगा। वहीं गेट नंबर चार से झांकियां मैदान में प्रवेश करेगी। कोरोना वायरस के संक्रमण को देखते हुए भी इस बार गांधी मैदान में आम लोगों के प्रवेश पर रोक लगाई गई है। आपको बता दें कि स्वतंत्रता दिवस के इस मौके पर निबंधन उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग की झांकी मद्य निषेध पर निकलेगी। महिला विकास निगम समाज कल्याण विभाग की झांकी बाल विवाह एवं दहेज कुप्रथा के विरुद्ध सामाजिक संवाद पर निकलेगी। सहकारिता के विभाग झांकी हर थाले में बिहारी तरकारी पर निकलेगी। उद्योग विभाग की झांकी बिहार में खादी पर निकालेगी। वहीं पर्यटन निदेशालय की झांकी केसरिया स्तूप एवं लोरिया नंदनगढ़ पर निकालेगी। बिहार शिक्षा परियोजना की झांकी पढ़ेगी बेटी पढ़ेगा बिहार पर निकालेगी। वहीं राज्य स्वास्थ्य समिति की झांकी टीका एक्सप्रेस पर आधारित होगी और ग्रामीण विकास विभाग की झांकी जल जीवन हरियाली पर होगी।
बड़ी खबर, स्वतंत्रता दिवस के मौके पर बिहार के 23 पुलिस अफसर होंगे सम्मानित, राष्ट्रपति पुलिस पदक और पुलिस वीरता पदक देने की घोषणा। जी हां, आज़ादी के 75वें वर्षगांठ पर भारत सरकार ने 1380 पुलिसकर्मियों को बहादुरी के लिए पदक प्रदान करने का फैसला लिया है। इनमें बिहार के 23 पुलिस अधिकारियों को स्वतंत्रता दिवस के दिन सम्मानित किया जाएगा। दो अफसरों को राष्ट्रपति पुलिस पदक और 21 अफसरों को पुलिस वीरता पदक देने की घोषणा की गई है। बड़ी खबर, अब हर साल 14 अगस्त को मनाया जाएगा विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस। पीएम मोदी बोले, पार्टीशन के दर्द को भुलाया नहीं जा सकता। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वतंत्रता दिवस से ठीक एक दिन पहले भारत पाकिस्तान बंटवारे को याद किया। उन्होंने विभाजन का पीड़ा को याद करते हुए बड़ा ऐलान किया। पीएम मोदी ने ऐलान किया कि भारत में 14 अगस्त को विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस मनाया जाएगा। उन्होंने ट्वीट करके कहा कि बंटवारे में विस्थापित होने वाले और जान गंवाने वाले हमारे लाखों बहनों और भाइयों के संघर्ष और बलिदान की याद में 14 अगस्त को विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के तौर पर मनाने का फैसला किया गया है। बड़ी खबर, बिहार में मौसम विभाग का अलर्ट, चार जिलों में भारी बारिश और वज्रपात की चेतावनी। जी हां, बिहार में मौसम का मिजाज बदला हुआ है। पटना समेत कई जिलों में बारिश की संभावना जताई जा रही है। तेज बारिश और वज्रपात को लेकर मौसम विभाग ने नया अलर्ट जारी किया है। अगले 24 घंटे में मौसम की स्थिति को देखते हुए चार जिलों के लिए अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक सारण, पटना, भोजपुर और नालंदा जिले के कुछ भागों में अगले 24 घंटे में हल्के से मध्यम दर्जे की मेघ गर्जन तथा वज्रपात के साथ हल्की से मध्यम बारिश होने की प्रबल संभावना जताई गई है। बड़ी खबर, बिहार के 15 जिलों की 17 लाख आबादी बाढ़ की चपेट में, सरकार ने तेज किया राहत व बचाव कार्य, चल रहे सामुदायिक किचन। जी हां, बिहार के 15 जिले बाढ़ से प्रभावित हो गए हैं। इन जिलों के बिरासी प्रखंडों की कुल चार सौ चौरासी पंचायतें बाढ़ से आंशिक या पूर्ण रूप से प्रभावित है। वहां की लगभग 17 लाख आबादी बाढ़ की चपेट में है। आपदा प्रबंधन विभाग ने इन जिलों में राहत व बचाव का कार्य तेज कर दिया है। साथ ही सभी प्रमुख नदियों के जलस्तर पर जल संसाधन विभाग के इंजीनियरों के साथ लगातार निगरानी हो रही है। विभाग से मिले जानकारी के अनुसार पटना के अलावा वैशाली, भोजपुर, लखीसराय, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, खगड़िया, सहरसा, भागलपुर, सारण, बक्सर, बेगूसराय, कटिहार, मुंगेर और समस्तीपुर जिले बाढ़ से प्रभावित है। इन जिलों में बचाव कार्य के लिए एनडीआरएफ की आठ और एसडीआरएफ की नौ टीमों को लगाया गया है। इसके अलावा चार एनडीआरएफ की और पांच एसडीआरएफ की अन्य टीमें दूसरे बाढ़ प्रभावित जिलों में पहले से तैनात है। साथ ही प्रभावित क्षेत्रों में एक सौ अठहत्तर सामुदायिक किचन का संचालन किया जा रहा है।
बड़ी खबर, बिहार के पांच रेलवे स्टेशन पर हस्तशिल्प खादी हस्तकरघा प्रदर्शनी का आयोजन, उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन शुभारंभ। जी हां, बिहार के उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन ने शनिवार को बिहार के पांच रेलवे स्टेशनों पर हस्तशिल्प खादी एवं हस्तकरघा उत्पाद के अस्थायी प्रदर्शनी सब बिक्री केंद्र का शुभारंभ किया। देश की आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ को पूरे देश में आज़ादी की अमृत महोत्सव के रूप में मनाया जा रहा है। इसी के तहत देश के कुल पचहत्तर रेलवे स्टेशनों पर आत्मनिर्भर भारत के बैनर तले अस्थायी प्रदर्शनी सब बिक्री स्टॉल लगाने का निर्णय लिया गया है। इनमें से पांच रेलवे स्टेशन बिहार से भी है। इन स्टेशनों में पटना, गया, दरभंगा, भागलपुर और मुजफ्फरपुर शामिल है। बड़ी खबर, किसानों को नरेंद्र मोदी देंगे बड़ा तोहफा, दोगुनी होगी किसान सम्मान निधि की राशि, जल्द हो सकता है ऐलान। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के किसानों को आज बड़ा तोहफा दे सकते हैं। प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना के तहत किसानों को मिलने वाला पैसा दोगुना होने जा रहा है। पीएम नरेंद्र मोदी जल्द ही इसका ऐलान कर सकते हैं। दरअसल बिहार के कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह के हवाले से यह खबर आ रही है। अमरेंद्र प्रताप सिंह ने हाल ही में केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन से मुलाकात की थी। अमरेंद्र प्रताप सिंह के मुताबिक नरेंद्र मोदी सरकार किसानों की आमदनी को दोगुनी करना चाहती है। इसके तहत किसान सम्मान निधि योजना की राशि को छह हजार से बढ़ाकर बारह हजार रुपये सालाना किया जाएगा। बड़ी खबर, बिहार के डेढ़ सौ अंचलों में मॉडर्न रिकॉर्ड रूम बनकर तैयार, अब मामूली शुल्क पर मिल सकेंगे जमीन के दस्तावेज। जी हां, बिहार के सभी अंचलों में रिकॉर्ड रूम को चालू करने का लक्ष्य सरकार ने रखा है। अब तक करीब डेढ़ सौ अंचलों के मॉडर्न रिकॉर्ड रूम पूरी तरह से तैयार हो गए हैं। इसके उद्घाटन के बाद लोग अपने अपने अंचलों में जाकर मॉडर्न रिकॉर्ड रूम का लाभ उठा पाएंगे। इस बात की जानकारी राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री राम सूरत कुमार ने दी है। आपके जानकारी के लिए बता दें कि रैयत जमीन से जुड़ी सभी तरह के दस्तावेज की प्रति रिकॉर्ड रूम से लोग प्राप्त कर सकते हैं। इसमें पंजी टू खतियान समेत अन्य दस्तावेज शामिल है। इसके लिए उन्हें मामूली शुल्क का भुगतान करना होगा। शुल्क दस्तावेज के आकार के आधार पर दस रुपये से पचास रुपये के बीच रखा गया है। बड़ी खबर, युवाओं के लिए नौकरी का जबरदस्त ऑफर, एक सौ सैंतीस पदों पर बम्पर बहाली, 27 अगस्त तक करें अप्लाई। जी हां, युवाओं के लिए नौकरी का सुनहरा मौका आया है। Power grid corporation of India में जॉब करने के लिए जबरदस्त वैकेंसी आई है। यहां के अलग अलग इंजीनियरिंग ट्रेड में फील्ड इंजीनियर, फील्ड सुपरवाइजर के पोस्ट पर भर्ती के लिए आवेदन लिए जा रहे हैं। उम्मीदवार अंतिम तारीख यानी 27 अगस्त 2021 तक ऑफिशियल वेबसाइट W W dot power grid India dot com के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि power grid corporation of India में फील्ड इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के 48 पद, फील्ड इंजीनियर सिविल के 17 पद, फील्ड सुपरवाइजर इलेक्ट्रिकल के 50 पद, फील्ड सुपरवाइजर सिविल के 22 पदों पर बहाली होनी है। शुल्क की बात करें तो S C S T P W D ex serviceman को इसमें छूट मिली है। वहीं फील्ड इंजीनियर के लिए चार सौ रुपये और फील्ड सुपरवाइजर को तीन सौ रुपये आवेदन शुल्क के रूप में देने होंगे। बड़ी खबर, बिहार में मिले उनचालीस नए कोरोना संक्रमित। जी हां, बिहार में उनचालीस नए कोरोना संक्रमित मरीजों की पहचान पिछले 24 घंटे में हुई है। सत्रह जिलों में एक भी नए संक्रमित नहीं मिले हैं, जबकि शेष इक्कीस जिलों में पाँच से कम नए संक्रमित मिले हैं। औरंगाबाद, बांका, भोजपुर, बक्सर, दरभंगा, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, जमुई, कैमूर, लखीसराय, मुंगेर, पूर्णिया, सहरसा, सारण, शेखपुरा, सीतामढ़ी, पश्चिमी चंपारण में एक भी नए संक्रमित नहीं मिले हैं, जबकि बेगूसराय, भागलपुर, मधेपुरा, मधुबनी, नवादा व सिवान में एक एक, अररिया, अरवल, गया, जहानाबाद, कटिहार, खगड़िया, किशनगंज, मुजफ्फरपुर, नालंदा, रोहतास, समस्तीपुर, शिवहर व वैशाली में दो दो व पटना एवं सुपौल में तीन तीन नए संक्रमित की पहचान हुई है। बड़ी खबर, बिहार के छह कलाकार राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चयनित, इकराम हुसैन व अभय पंडित को मिलेगा नेशनल अवार्ड। जी हां, भारत सरकार के वस्त्र मंत्रालय के विकास आयोग द्वारा दो हज़ार के लिए हस्तशिल्प कलाओं के लिए नेशनल अवार्ड और नेशनल मेरिट अवार्ड की घोषणा कर दी गई है। बिहार के लिए खुशखबरी है कि बिहार से जुड़े छह कलाकारों को इन दोनों श्रेणियों के पुरस्कार के लिए चयनित किया गया है। इनमें उपेंद्र महारथी शिल्प अनुसंधान संस्थान पटना के मेटल क्राफ्ट के प्रशिक्षक इकराम हुसैन और सेरामिक शाखा के प्रशिक्षक पिंटू प्रसाद का चयन नेशनल मेरिट अवार्ड के लिए हुआ है। वहीं बिहार के नवादा जिले के कौआकोल स्थित भैरमबाग निवासी पद्मश्री ब्रह्मदेव पंडित के पुत्र अभय पंडित को भी नेशनल अवार्ड के लिए चुना गया है। बड़ी खबर, बिहार बोर्ड की दसवीं वार्षिक परीक्षा 2022 के ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म और रजिस्ट्रेशन कार्ड जारी। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने बिहार बोर्ड मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2022 के लिए ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म, आवेदन शुल्क के विवरण के साथ मूल रजिस्ट्रेशन कार्ड भी जारी कर दिए हैं। बीएसबी वार्षिक परीक्षा 2022 के लिए पंजीकरण कराने वाले विद्यार्थी के मूल रजिस्ट्रेशन कार्ड अपने स्कूल के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड के इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2022 फॉर्म और मूल रजिस्ट्रेशन कार्ड जारी, शुल्क चौदह सौ रुपये। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने बिहार बोर्ड इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2022 के लिए परीक्षा फॉर्म और परीक्षा शुल्क का ब्यौरा जारी कर दिया है। इसके साथ ही वार्षिक 2022 के लिए पंजीकरण कराने वाले विद्यार्थियों के मूल रजिस्ट्रेशन कार्ड जारी कर दिए हैं। साथ ही बारहवीं परीक्षा 2022 में पहली बार शामिल होने वाले नियमित स्वतंत्र छात्रों को कुल परीक्षा शुल्क चौदह सौ रुपये जमा कराने होंगे। साथ ही 2022 के लिए परीक्षा फॉर्म 14 अगस्त से 24 अगस्त तक ऑनलाइन भरे जा सकते हैं।
और अंत की बड़ी खबर, इंजीनियरिंग, पॉलिटेक्निक और पैरामेडिकल में एडमिशन के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू, 4 सितंबर तक लिया जाएगा आवेदन। जी हाँ, Bihar combined entrance competitive examination board ने पॉलिटेक्निक पैरामेडिकल में एडमिशन के लिए प्रक्रिया शनिवार से शुरू कर दी है। डिप्लोमा सर्टिफिकेट प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2021 के जरिए पॉलिटेक्निक इंजीनियरिंग पार्ट टाइम चार वर्षीय पॉलिटेक्निक इंजीनियरिंग पैरामेडिकल इंटरमीडिएट स्तरीय पैरामेडिकल माध्यमिक स्तरीय में नामांकन की प्रक्रिया शुरू की गई है। आपको बता दें कि लेटरल एंट्री के लिए अप्लाई करने वाले कैंडिडेट को बाईस सौ रुपये आवेदन शुल्क नहीं होंगे। वहीं डिप्लोमा सर्टिफिकेट प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा के लिए सभी चार कोर्स के लिए ग्यारह सौ पचास रुपये, तीन कोर्स के लिए नौ सौ पचास रुपये, दो के लिए आठ सौ पचास रुपये, एक के लिए सात सौ पचास रुपये फीस देने होंगे। वहीं रिजर्व कैटेगरी को शुल्क भुगतान में नियमानुसार छूट है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि किसान सम्मान निधि योजना का पैसा दोगुना होना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।